What's up guys, welcome to JKSSB online tutorial. मैं हूं सतीश और हम लोग स्टार्ट करेंगे आज के top most current affair MCQs with explanation. लेकिन स्टार्ट करने से पहले मैं एक छोटी सी बात आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। वेल, आप सभी लोग जानते हैं कि फा का पेपर हुआ भी रिसेंटली, ठीक है, और ये पेपर एक ऐसा एग्जाम है जो I think एक डेढ़ दो साल से लगा लगातार मतलब आ, पहले कैंसिल हुआ फिर अब हुआ। लेकिन आप लोगों ने एक चीज नोटिस करी कि जिन बच्चों के पास डेढ़ दो साल का टाइम भी था ना, इतना पढ़ने के बाद भी उनके मार्क्स जो हैं वो 65 और 70 ही क्यों आए हैं? पता आप लोगों को? मतलब किसी बंदे के पास डेढ़ साल का टाइम था पढ़ने के लिए, फिर भी इतना पढ़ने के बाद भी उनके नंबर 65 70 क्यों आए हैं? इसका सबसे बड़ा रीजन पता है क्या है? आप लोगों की गलत अप्रोच। बच्चे को लगता है कि टाइम ज्यादा है तो मेरे से कुछ छूटना नहीं चाहिए। वो 10 जगहों से नोट्स बनाता है, 10 जगहों से चीजों को कंपाइल करता है, सिर्फ कंपाइल ही करता रहता है, लास्ट में कुछ भी नहीं होता। चाहे आपके पास 6 महीने हैं, चाहे साल है, चाहे 10 साल है, लेकिन अगर आप गलत अप्रोच के साथ पढ़ोगे तो आपकी सिलेक्शन कभी नहीं होगी, 65-70 के बीच में ही रहोगे। सिलेक्शन लेने का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो रास्ता है that is कि कंसाइज मटेरियल, कंसाइज मटेरियल होना चाहिए और उसको कम से कम 3 से 4 बार रिवीजन हुई होनी चाहिए, क्योंकि एग्जाम एमसीक्यूज बेस्ड आता है और एमसीक्यूज आप तभी सॉल्व कर सकते हो जब कंसेप्ट आपके माइंड में है, और कंसेप्ट माइंड में तभी होता है जब आपने उस जो भी चीज आपने पढ़ी उसको बार बार रिवाइज करा है। लेकिन आप लोगों की सोच इतनी गलत है ना, आपको लगता है कि मेरा कोई चीज रहनी नहीं चाहिए, मेरा ये पोर्शन रहना नहीं चाहिए, मेरा वो पोर्शन रहना नहीं चाहिए। उस रहने रहने के चक्कर में ना सिर्फ जीएस या एक दो सब्जेक्ट में ही आप लोग इतना पहाड़ खड़ा कर देते हो कि लास्ट में खुद ही उस पहाड़ में दब के मर जाते हो। देखो, अगर सिलेक्शन लेना है ना तो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, सो that कि आपका सिलेबस टाइम पे खत्म हो सके एंड then उसके बाद आप अच्छे से 3-4 बार रिवाइज करके कंसेप्ट क्लियर करके आप एग्जाम में बैठो और खुशी से एग्जाम को क्वालिफाई करो। यार जब आपको चीजें आती है ना तो आप उसको सॉल्व करते हो, ठीक है। और ये सारी की सारी चीजें मतलब कंसाइज मटेरियल और रिपीटेटिव रिवीजन के अकॉर्डिंगली ही हम आपको फीमेल सुपरवाइजर कोर्स में पढ़ा रहे हैं और इसीलिए हम लोग 100% सिलेक्शन गारंटी दे रहे हैं। ये 100% सिलेक्शन गारंटी बेसिकली इस प्रोसेस की वजह से है जो हम अपने कोर्स में करवा रहे हैं बच्चों को। अदरवाइज अगर आप देखोगे आज के टाइम पे यूट्यूब पे सिर्फ सुपरवाइजर सुपरवाइजर हो रहा है, चाहे वो ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन हो, लेकिन वही सिस्टम कि दुनिया लोगों को, बच्चों को दुनिया भर का डाटा पढ़ाया जा रहा है, कराया जा रहा है, बिना ये जाने कि क्या बच्चा इस चीज को माइंड में रख पाएगा, क्या बच्चा इसको रिवाइज कर पाएगा, बिना उस चीज को जाने, बिना ह्यूमन साइकोलॉजी को समझे सिर्फ बच्चों को कंटेंट प्रोवाइड किया जा रहा है। हम लोग वैसा नहीं करते हैं क्योंकि हमारी जितनी भी फैकल्टी है top most and educated plus most importantly they have qualified JKSS exam, so that we know कि किस तरह का कंटेंट एग्जाम में आता है। सिर्फ हम टू द पॉइंट चीजें ही करवाते हैं सो that आप उसको बार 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 रिवाइज करो एंड एग्जाम में क्वालिफाई करो। क्लियर है? तो अगर आपने अभी तक हमारा कोर्स ज्वाइन नहीं करा तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें, मुझे व्हाट्सएप मैसेज करने के लिए आप मैसेज करें seven double zero six double three 2724 पे। जैसे आप इस नंबर पे मैसेज करेंगे आपको सिंपल लिखना है supervisor कोर्स। जैसे क्या लिखना है, supervisor कोर्स। जैसे आप supervisor कोर्स लिखोगे उसके बाद आपको सारी डिटेल आ जाएगी। वहां पे एक लिंक होगा हमारी ऐप का, ऐप पे आपको क्लिक करना है, इंस्टॉल करना है एंड कोर्स को बाय करना है। इस कोर्स में हम आपको सारी चीजें प्रोवाइड करेंगे, वीडियो लेक्चर्स हो गया, नोट्स हो गए, एमसीक्यूज हो गए, टेस्ट सीरीज होगी and the most important thing that is hundred percent selection guarantee. ये 100% सिलेक्शन गारंटी हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं on the basis of our process जो हम आप लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं इस कोर्स में। देखो, बिना ह्यूमन साइकोलॉजी को समझे अगर आप पागलों की तरह काम करोगे तो फिर मतलब मैं तो सिर्फ इतना ही बोलूंगा कि काम गधा भी करता है, ठीक है। तो अब आपको डिसाइड करना है कि काम जो है वो किस तरह से करना है। आपको एग्जाम क्वालिफाई करने के पॉइंट ऑफ व्यू से एग्जाम को, अ, पर, मतलब मेहनत करनी है या आपको सिलेबस इकट्ठा करना है। तो अगर आपको सिलेक्शन लेनी है तो ज्वाइन और कोर्स, अगर आपको कंटेंट सिर्फ इकट्ठा करना है तो मैं हाथ जोड़ के बोलूंगा कि यूट्यूब गूगल बहुत है, आप वहां से करते रहिए। ऑलराइट, चलिए, तो जिन बच्चों ने अभी तक मैसेज नहीं करा, मैसेज करो एंड ज्वाइन करो कोर्स को, because time is more important than anything else. तो अब हम लोग स्टार्ट करेंगे आज का हमारा करंट अफेयर, अ, सेशन। तो करंट अफेयर सेशन में सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है that is कि who has been nominated by President Draupadi Murmu to the Rajya Sabha, the upper house of the parliament. कहने का मतलब ये क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि पार्लियामेंट का अपर हाउस राज्यसभा में, आ, हमारे president, honourable president, Draupadi Murmu ने किनको नॉमिनेट किया है, ठीक है। तो इसका जो आंसर है that is Satnam Singh Sandhu, ठीक है। सतनाम सिंह संधू जी को ये नॉमिनेट किया गया है ऑनरेबल प्रेसिडेंट द्वारा अपर हाउस ऑफ पार्लियामेंट के लिए, ठीक है। अच्छा, ये कौन है बेसिकली, ये सतनाम सिंह संधू कौन है? ये basically, uh, Chandigarh group of colleges के, आ, फाउंडर हैं, ठीक है। इन्होंने ही फाउंड करी है ये, और मोहाली में 2001 में इन्होंने करी थी Chandigarh group of, uh, uh, group of colleges की शुरुआत। और, आ, इन the year twenty, दो हज़ार बारह में इन्होंने चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी जो थी वो एस्टेब्लिश करी थी। क्लियर। अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड ने आ, साइन करा है agreement with which country, with which sorry with which state government for green hydrogen. मतलब एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड ने किस स्टेट के साथ मिलकर एक एग्रीमेंट करा है ग्रीन हाइड्रोजन के लिए, ठीक है। तो इसका जो आंसर है that is Maharashtra. किसके साथ? महाराष्ट्र के साथ एनटीपीसी ने एग्रीमेंट जो है वो साइन करा है for the development of green hydrogen and derivations up to 1 million of ton per annum capacity के साथ। मतलब इन शॉर्ट अगर आपको देखें तो सिंपल यहाँ पे बोला है कि एनटीपीसी ने ग्रीन एनर्जी, सॉरी ये जो ग्रीन हाइड्रोजन के लिए किस कंट्री, किस स्टेट के साथ, किस स्टेट गवर्नमेंट के साथ एग्रीमेंट करा है, that is Maharashtra. अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए where was the foundation stone of North East India's first naturopathy hospital laid recently. मतलब जैसे आप, आपको बताओ एलोपैथी हो गया, ठीक है, उसके बाद होम्योपैथी हो गया, तो इस तरह से नेचुरोपैथी जो है उसका हॉस्पिटल जो है उसका foundation stone North East India में किस जगह पे रखा गया है? तो इसका जो आंसर है that is डिब्रूगढ़ में, ठीक है। अब ये डिब्रूगढ़ बेसिकली कहाँ पे है? It is in Assam, clear. और वहाँ के जो आयुष मिनिस्टर हैं, देखो वहाँ आयुष मिनिस्टर जिनका नाम है, वहाँ के नहीं, <laughs> सॉरी सेंटर के जो आयुष मिनिस्टर है जिनका नाम है सर्बानंद सोनो सोनोवाल, ठीक है। और इसी के साथ साथ असम के चीफ मिनिस्टर हिमंता विश्वा शर्मा, इन्होंने दोनों ने मिलकर मतलब ये first yoga and naturopathy hospital जो है उसका फाउंडेशन जो है वो नॉर्थ ईस्ट में रखा है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि who won the five, five होता है फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल हॉकी, ठीक है, मतलब हॉकी का इंटरनेशनल जो कप वुमेन वर्ल्ड कप जो टाइटल था वो किस कंट्री ने जीता है ये पूछा है। तो इसका जो आंसर है that is Netherland, ठीक है। किस किन्होंने जीता है? नीदरलैंड ने जीता है। और नीदरलैंड ने भाई इंडिया को हरा के फाइनल में ये कप जो है वो जीता है। ओके, अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए who won the men's 10 metre air rifle shooting event at the international shooting federation world cup 2024। मतलब ये जो शूटिंग का इंटरनेशनल लेवल का जो वर्ल्ड कप फेडरेशन जो हो रहा था 2024 का, इसमें ten metre men's rifle shooting में गोल्ड किन्होंने जीता है, किन्होंने जीता है इसको? That is Divyansh Singh Panwar, ठीक है। ये इंडिया के शूटर है बेसिकली दिव्यांश सिंह पनवार, इन्होंने गोल्ड मेडल जो है वो जीता है men's 10 metre air rifle shooting event में, जो कहाँ पे हो रहा था? चायरो में, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है that is which film won the best popular film award at the Filmfare Award 2024। मतलब ये अभी जो फिल्म फेयर अवार्ड्स हुए 2024 के, इसमें best popular film award, best popular film award किसको मिला है? तो इसका जो आंसर है that is twelfth fail. आप लोगों ने देखी होगी ट्वेल्थ फेल जो है वो विधु विनोद चोपड़ा जी ने इनको मतलब डायरेक्ट किया है और इसे बेस्ट फिल्म पॉपुलर का अवार्ड दिया गया है। ये फिल्म बेसिकली एक लाइफ ट्रू इवेंट पे बेस्ड है, आईपीएस ऑफिसर मनोज कुमार शर्मा के लाइफ के बेस पे, मतलब उनकी लाइफ के ऊपर ये बेस्ड फिल्म है। और इसी के साथ अगर हम बात करें तो बेस्ट एक्टर का जो अवार्ड है वो रणबीर कपूर को मिला है एनिमल फिल्म के लिए, ठीक है। चलिए अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया कि रिसेंटली एक समुंदर मेरे अंदर ये जो बुक है ये पब्लिश करी गई, ठीक है। अच्छा बताइए ये बुक जो है ये किन्होंने लिखी? क्वेश्चन में ये पूछा गया है इट इज रिटन बाय, किन्होंने लिखी है? इसका जो आंसर है दैट इज संजीव जोशी, ठीक है। संजीव जोशी जो है वो कौन है? Is a deputy CEO of BrahMos air space, ठीक है। तो अब इस बुक को लॉन्च करते टाइम हमारे national security adviser Ajit Doval और chief defence staff general Anil Chauhan जो थे, ये दोनों मौजूद थे। इन्होंने लॉन्च करी है ये संजीव जोशी जी की बुक एक समुंदर मेरे अंदर, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि सिंग युंग बुगुन, ठीक है, सिंगयुंग बुगुन विलेज कम्युनिटी जो है रिसेंटली न्यूज में देखने को मिली। बताइए ये कौन सी स्टेट में है, ठीक है, ये कौन सी स्टेट में है? इसका जो आंसर है that is Arunachal Pradesh, ठीक है, कहाँ पे? अरुणाचल प्रदेश में। और अब अगर हम बात करें कि ये जो शिंगयुंग बुगुन विलेज कम्युनिटी रिजर्व जो है ये न्यूज़ में कहाँ देखने को मिली, ये बेसिकली अभी रिसेंटली रिपब्लिक डे के ऊपर इन आंध्र प्रदेश की ये जो शिंगयुंग बुगुन विलेज कम्युनिटी जो है, ठीक है, इसके बारे में वहां पे जिक्र किया गया था। अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि इनसैट, इनसैट थ्री डी एस, ये बेसिकली सैटेलाइट का नाम है, ठीक है, रिसेंटली इसरो ने लॉन्च करी है। अब पूछा गया है कि ये किस तरह की सैटेलाइट है, ठीक है, तो इसका जो आंसर है that is meteorological satellite. अब मेट्रोलॉजिकल जो सैटेलाइट होती है किसके, ये मतलब मौसम की जानकारी के लिए जो सैटेलाइट होती है ना, उसको बोला जाता है मेट्रोलॉजिकल सैटेलाइट, ठीक है। तो ये इसरो ने लॉन्च करी है, इसका नाम है इनसैट थ्री डी एस, क्लियर। अगला जो क्वेश्चन है that is who has recently taken oath as a new जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, बताइए। uh, ये क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं और इसका आंसर करोगे आप लोग कमेंट सेक्शन में। ऑलराइट, आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye.